आज के मेरे गेस्ट यहाँ पे मौजूद हैं और इनको देखते मेरी तबीयत सही हो गई है, एक्साइटमेंट आ गई है और उसके साथ साथ मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब भी मुलाकात होती है। माशाल्लाह से अब तो काफ़ी सारे साल हो गए आ, मुझे इनको देखते हुए, जानते हुए। मेरी इनकी मुलाकात हुई थी पिच पे और ये मैं आपको बताता हूँ कि जब मेरी इनकी मुलाकात पिच पे हुई तो हुआ ये कि मैं बैटिंग करने गया, ये कीपर खड़े हुए थे और मेरे सामने बॉलिंग के लिए वसीम अकरम साहब थे और वहाँ पे मैं ज़रा दस मिनट लगे मुझे दुनिया में वापस आने में कि एक विकेट कीपर जो है वो दुनिया के मायानाज विकेट कीपर मेरे पीछे खड़े हैं और दुनिया के मायानाज बॉलर जो है वो मुझे बॉलिंग करा रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ the one and only Moin Khan साहब की। इस वक्त मेरे sir sir please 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 sir please, आपको याद है वो मैच इस्लामाबाद में?
जी बिल्कुल, बहुत अच्छे तरीके से याद है।
वो गलती से दो चौके लग गए वसीम भाई को और उसके बाद मैंने मोइन भाई को ना पीछे जाते हुए देखा है, तो मैंने कहा ये मोइन भाई पीछे क्यों जा रहे हैं? कहते यार तू अब खुद ही भुगतो। <laughs> तो उसके बाद फिर मैंने वसीम भाई की अगली तीन बॉलें भुगती थी। तो एनीवे anyway, बड़े बड़े एक्सपीरियंसेस हैं और अब तो माशाल्लाह बाकायदा खिदमत भी चल रही है, बाकायदा काम भी चल रहा है मोइन भाई, और माशाल्लाह से आपकी जो एकेडमी है, this is something I really wanted to talk about. वैसे आपके बारे में तो सभी लोग इतना जानते हैं।
बिल्कुल फैसल, हमेशा से ख्वाहिश यही थी, जिस वक्त मैं कप्तान बना था पाकिस्तान का तो उस वक्त ये सोच आई थी कि अब इसके बाद क्या करना है, व्हाट्स नेक्स्ट, you know.
जी बिल्कुल,
तो वहाँ से फिर थोड़ा सा विजन नेचुरली इंसान का टाइम टू टाइम ब्रॉड होता है, तो वहाँ से मैंने सोचा कि जो जो कुछ हमने सीखा है इसको किस तरह आगे बढ़ाया जाए। तो ये आइडिया वहाँ से आया। तो फिर खड्डा मार्केट में डीएचए ने मुझे बड़ा सपोर्ट किया, एक एकेडमी बनाई और इवेंचुअली वहाँ से एक टर्न आउट किया हमने अपनी फेज़ एट में जो एक बड़ी एकेडमी बनाई है। आप खुद उसका पार्ट है, उसके मेंबर है, आपने देखा है, आउटस्टैंडिंग फैसिलिटी है।
जी बिल्कुल, जी मैं मैं बाकायदा
और वहाँ time to time specially Ramzan में आपको पता है कि पिछले तीन साल कोविड रहा था, जिसकी वजह से हम अपना टूर्नामेंट नहीं कर सके, you know एक बहुत बड़ा टूर्नामेंट होता है, तो बच्चों की बहुत बड़ी इंस्पिरेशन होती है। आप तमाम सेलिब्रिटीज़ जब मैच खेलते हैं वहाँ पे, you know, और क्रिकेटर स्टार्स आते हैं सारे, तो बच्चों के लिए एक बहुत बड़ा इंस्पिरेशनल फैक्टर होता है वो। तो उसको देख के काफ़ी बच्चे अकेडमी के हमारे फर्स्ट क्लास क्रिकेट तक आ गए। और आज़म तो आपके जाए,
मुझे ना वो मैच याद आ गया पीएसएल का, जब वो क्वेटा के ख़िलाफ़ खेल रहा था आजम और उसने जो फेंटी लगाई थी और मोइन भाई ऐसे करके बैठे हुए हैं और मोइन भाई तालियां भी बजा रहे हैं, लेकिन उनको ये पता लग गया था मोइन भाई आपको कि
उस दिन जितने फ़ोन आए मुझसे सब ये बोल रहे हैं दोस्त यार अफसोस करें या खुशी मनाएं, क्या करें। <laughs> मैं कहा फिफ्टी फिफ्टी रखो यार।
<laughs> सही बात है, मतलब उस दिन तो उसने हद ही कर दी थी, मतलब
हाँ बिल्कुल ऐसी है, आउटस्टैंडिंग तीन मैच खेला है हमारे खिलाफ, तीनों में ठीक ठाक फेटी लगाई है मैं।
हाँ उसको गुस्सा आप पे था मुझे लग रहा है <laughs> जिस तरह वो क्वेटा को मार रहा था।
बट वो हमेशा बड़ा एडमायर करता है because के हमारे जो ओनर है नदीम भाई एंड his wife, उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी आज़म को दी थी पहली दफ़ा, you know.
बिल्कुल बिल्कुल, पहला पहला तो
हमारे एकेडमी में जब रमज़ान टूर्नामेंट हुआ करता था शुरू में, तो वहाँ उसने जब परफॉर्म किया तो नदीम मैंने वहाँ उसको देखा था। Then They've given him a chance in the PSL Quetta Gladiators. तो ये बहुत हमेशा वो इस चीज़ को एक्नॉलेज करता है। आज़म की अच्छी बात ये कि ये मेरी तो पेरेंट टीम तो मेरी यही है, क्वेटा ग्लैडिएटर।
हाँ बिल्कुल, क्वेटा से ही स्टार्टेड और माशाल्लाह से अब तो इंटरनेशनली भी खेल रहा है।
बिल्कुल
Now is part of Pakistan cricket team. बहुत अच्छा लगता है मोइन। अच्छा, मैं मैं जो एकेडमी की बात कर रहा था, चूँकि we are part of DHA sports club Moin Khan academy, तो वहाँ पे हमारा जाना भी होता है। मुझे एक चीज़ जो बहुत अच्छी लगती है वहाँ पे, मोइन भाई, ये सीरियसली मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जाते हैं, मैं देखता हूँ छोटे छोटे बच्चे from the age of six five six till the age of you know हमारी एज तक, हाँ, तो हमारी एज से भी आगे तक।
nineteen जी वो भी है, बिल्कुल
तो वहाँ पे आप जाते हैं, आपकी मुलाकात शाहिद आफरीदी से होती है। शाहिद आफरीदी साहब वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, आ, कभी शाहीन शाह वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, कभी आज़म ख़ान वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, फिर और बहुत सारे लोग आते हैं।
बिल्कुल ऐसी है
फिर अभी जो ये एट्थ कोऑपरेटिव टूर्नामेंट होने वाला है, इसमें आ, मैं पढ़ देख रहा था, सोहेब मसूद हैं, शान शान है, आज़म है, सरफराज है, शान उमर अकमल आ रहे हैं, बताएं।
जी हाँ जी, काफ़ी आज़म है, सरफराज है, शान मसूद खेल रहे हैं, उमर अकमल आ रहे हैं, असद शफी खेल रहे हैं, अनवर अली खेल रहे हैं और फ़हीम अशरफ खेल रहा है। इसमें काफ़ी पंजाब से भी दो टीमें आ रही हैं, वो भी खेलेंगे।
बिल्कुल, उमर अकमल से मैंने बल्ला भी लेना, मुझे याद आया, तो उसने वादा किया था इस्लामाबाद में पान ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ एक बल्ला मैं लेके आवाँगा, तो इस दफ़ा मैं आके पकड़ूंगा उसे।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल आपने पकड़ना है।
और
और एक चीज़ ज़रूर बताता चलूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट है वो, it's totally free entry, totally free entry है, because के I want to promote the game, you know.
क्यों?
मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है जी गेट मनी से भी कुछ पैसा कमाया जाए। I think जो हमारे स्पॉन्सर्स हैं they are good enough for us कि हमारे जो एक्सपेंसेस हैं वो कवर हो रहे हैं उस चीज़ से और हम इस वेंचर uh, को लेके चल रहे हैं।
ठीक है,
सो पब्लिक के लिए स्पेशली क्योंकि होली मंथ ऑफ ramzan है, इसमें हमें कोशिश करनी चाहिए खुशियाँ बांटने की।
बिल्कुल, हाँ,
तो हमारी as a club DHA sports club Moin Khan academy की हमेशा कोशिश होती है कि इस पर्टिकुलर ramzan के महीने में फ्री एंट्री दी जाए। तो तमाम फैमिलीज़ के लिए भी फ्री एंट्री है, फैमिलीज़ का अलग हमने एक पोर्शन बनाया हुआ है, एक स्टैंड बनाया हुआ है उनके लिए भी। तो तमाम लोगों से आपके तवस्सुत से, आपके चैनल के तवस्सुत से गुजारिश करूँगा कि भरपूर ramzan में भरपूर क्रिकेट देखने ज़रूर आएँ DHA sports club Moin Khan academy, and you will enjoy and you will see your international stars as well as the celebrities.
हम तो Seventh को खेल रहे हैं जी, और हम लाइव होंगे एक चैनल पे, और बहुत सारे एक्टर्स हैं।
हाँ जी, सेवन को मैच होने जा रहा है, बिल्कुल आप बताएं सेवन।
मैं आपको बताऊं, कोई तकरीबन कोई मैंने अभी मैं लिस्ट देख रहा था तो तकरीबन 25 के करीब तो पहुंच गए हैं लोग।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसी है,
सो बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, बिल्कुल आइए, सेवन्थ को भी आइए, और एट से बाकायदा ये टूर्नामेंट शुरू हो जाएगा, तो आप जो आप हमारे इंटरनेशनल स्टार्स हैं उनसे भी मिलेंगे। और एक बड़ी अच्छी चीज़ होती है, ये जो इस तरह के टूर्नामेंट्स होते रहते हैं, उसमें एक तो यंगस्टर्स को बड़ा मौका मिलता है इंटरनेशनल स्टार्स के साथ खेलने का, लर्निंग प्रोसेस बहुत ज़्यादा होता है।
बिल्कुल ऐसी है,
Because हम भी आ, मैं जब अंडर कैप्टनसी खेलता हूँ मोइन भाई के, तो मेरे लिए भी बहुत सारी चीज़ें लर्निंग होती हैं, साथ साथ मोइन भाई समझाते भी रहते हैं और पता लगता है कि कैप्टन होता क्या है। Because वो एक एक पूरा प्रोसेस जो है ना वो भी मशीन साथ में चल रही होती है कि अच्छा कैप्टन इस तरह से होते हैं। सो आपको भी ज़िंदगी में वो बच्चे जो ज़िंदगी में क्रिकेट खेलना चाहते हैं, मैं उनसे ये ज़रूर कहूँगा कि जहाँ आपको ऐसा मौका मिलता है इंटरनेशनल स्टार्स के साथ खेलने का, बिल्कुल जंप इन करें और पार्टिसिपेट करें और ज़रूर खेलें। बट एकेडमी में माशाल्लाह से अब तक कितने बच्चे हैं अभी? अगर
ओवरऑल अगर आज तक अगर कोचिंग की बात की जाए तो मोर देन 2000 बच्चे हैं जो इस एकेडमी से होके गुजर चुके हैं।
माशाल्लाह।
ऑन एंड ऑफ आते रहते हैं, बट हम मेंटेन करते हैं जो हमारी कैपेसिटी है, that is for 350 kids.
अच्छा,
सो हम वीक में उनको every alternate day Faisal practice करवाते हैं, कोचिंग करवाते हैं, उनकी स्किल्स को डेवलप करने की कोशिश करते हैं, बेहतर करने की कोशिश करते हैं।
कोई बच्चे अंडर थर्टीन में भी जा रहे हैं उससे?
हमारे, मैं बता रहा हूँ, अंडर थर्टीन में कराची रीजन में खेले, अंडर सिक्सटीन में खेले, अंडर नाइनटीन में खेले। मोहम्मद अली हमारी एकेडमी का प्लेयर पाकिस्तान अंडर नाइनटीन से वर्ल्ड कप खेला, आजम इंटरनेशनल खेल गया माशाल्लाह, फर्स्ट क्लास खेल रहे हैं लड़के, you know, तो बहुत पोटेंशियल वाले लड़के हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और
मोइन भाई, ये जो डिपार्टमेंट वाली क्रिकेट बंद हुई है, इससे नुकसान हुआ है?
बहुत बड़ा नुकसान फैसल, ये जो क्रिकेट जो हम करते हैं basically we are the pioneers as D H A sports club, जिसने डिपार्टमेंटल क्रिकेट की टी ट्वेंटी स्टार्ट की।
ठीक है,
डिपार्टमेंट की कभी टी ट्वेंटी क्रिकेट स्टार्ट नहीं होती थी, इसीलिए हमने इसका नाम भी कॉर्पोरेट कप रखा हुआ है। आपको पता है this is going to be the eighth edition of this tournament, you know.
माशाल्लाह माशाल्लाह
और अनफॉर्चुनेटली इस दफ़ा बड़ी टीमें आपको नज़र नहीं आएंगी, लेकिन बड़े प्लेयर ज़रूर नज़र आएंगे विद डिफरेंट टीम्स। लेकिन डिपार्टमेंट जो बड़े हैं वो because जो उनके बजट थे वो आपको पता भी हमारा आइन बहाल हुआ है दो हज़ार चौदह वाला, तो डिपार्टमेंटल क्रिकेट जो है वो रिवाइव हो रही है, चूँकि हो रही है, हंड्रेड परसेंट हो रही है।
हो रही है, ओ अल्लाह का शुक्र है,
because कि पिछले साल जिस वक्त ये हुई है अप्रूव दोबारा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने की है इसको, जनाब शहबाज शरीफ साहब ने, तो क्रिकेट फ्रेटर्निटी में बहुत ही खुशी की लहर दौड़ी कि दोबारा जॉब क्रिएट होंगी। तो चूँकि पिछले साल जिस वक्त ये आइन बहाल हुआ है, बजट पिछले साल के पास हो चुके थे इस साल के लिए, तो इस साल बजट यकीनन वो दोबारा इंक्लूड करके वो उसको
अल्लाह करे हो जाए। मैं मैं आपको बताऊं, मेरा दिल बड़ा दुखा था और इस बात पे तो मैंने जो है वो बड़ी शोर भी मचाया था। हम एक मैच खेल रहे थे, मोइन खान में ही खेल रहे थे हम स्टेडियम में, और एक लड़का कोई कमाल बॉलिंग कर रहा। मैंने कहा यार तू कौन आदमी है भाई, तू कहाँ से खेलता है? कहता है यार फैसल भाई मैं डिपार्टमेंट से खेलता था, मैं नाम नहीं लूँगा।
हाँ।
उसने कहा मैं डिपार्टमेंट से खेलता था। तो मैंने कहा आप क्या कर रहा है? कहता कुछ नहीं भाईजान, वो कुलाची पे वेटर हूँ मैं अब।
हाँ, बिल्कुल ऐसी
मैंने कहा क्या बात कर रहे हो तुम? कहता सीरियसली फैसल भाई हमारी तो नौकरी चली गई, हमारा तो मतलब आपको मैं सो बेचारे को रक्शे चला रहे हैं, तो वो उनकी जो, और इतना स्किलफुल कि मैं आपको जितनी तारीफ़ करूं वो कम है।
हंड्रेड परसेंट। कुछ लड़के टैक्सी चला रहे हैं, कुछ बाइक चला रहे हैं, कुछ इस तरह। जी हाँ, ऐसी है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और वो बेचारा वेटर लगा हुआ है, वो कहता thank thank God, ये आपने अच्छी खबर सुनाई है।
हाँ नहीं, गवर्नमेंट ने अच्छा इनिशिएटिव लिया है। and Sethi साहब thank you. पीसीबी ने भी ये इनिशिएटिव सेठी साहब ने आते ही लिया है कि डिपार्टमेंटल क्रिकेट को अगले साल से रिवाइव कर देंगे इंशाअल्लाह।
रिवाइव किया जाए, रिवाइव किया जाए। पीछे हैशटैग बड़ा खूबसूरत लगा हुआ है मोइन भाई के, <laughs> खान का मैदान।
हैं?
हाँ जी, खान का ही मैदान है बिल्कुल, जो हमारी एकेडमी है बिल्कुल।
माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सो ये ये हैशटैग मज़े का है वैसे।
<laughs> बिल्कुल ये एट कॉर्पोरेट के साथ चलेगा जी, हर टी शर्ट के ऊपर आपको नज़र आएगा हैशटैग जी हाँ, खान का मैदान।
सो ये ये एट्थ कोऑपरेटिव के साथ चलेगा ये? अच्छा अच्छा, खान का मैदान किसने क्रिएट किया कुछ या टीम ने मिलके किया के?
यार ये हमारी टीम ने किया था और आपको पता ही है हम तो स्पोर्ट्समैन हैं सारे, ज़्यादातर हमारी जो एडमिन में वो भी स्पोर्ट्समैन है।
अच्छा
जब ऐसे साथ बैठे ठक करके ऐसे ही निकल आया किसी के मुंह से खान का मैदान, मैंने कहा ओके यार गुड।
ठीक है, क्या बात है। मोइन भाई, माशाल्लाह से वैस पूरी मैनेजमेंट आपके साथ मिलके संभाल रहा है, साथ में काम भी कर रहा है। आज़म माशाल्लाह से आ, क्रिकेट में आ गया है, साहबजादी जो हैं वो फिल्म पढ़ रही हैं। सो कैसा अब महसूस होता है कि हर बच्चा अपनी अपनी जगह सेट हो रहा है और होता चला जा रहा है?
Of course being a parent बहुत ही खुशी होती है and I am the one who always I mean support my kids कि जो भी चूज़ करनी चाहिए फील्ड जो उनको जिसमें पैशन है।
बिल्कुल,
अब पैशन नहीं होगा आप कोई काम नहीं कर सकते। उन्होंने एक लात दिया, हमारे पेरेंट्स ने बड़ी कोशिश की पढ़ ले पढ़ ले, नहीं पढ़ सके तो मैं तो डिच करके निकल जाता था घर से बाहर क्रिकेट खेलने, और क्रिकेट में अल्लाह ने बड़ा नाकम ना मुकाम बना दिया।
माशाल्लाह माशाल्लाह,
लेकिन फिर बाद में मुझे at the age starting from the age of sixteen मुझे फादर ने बहुत सपोर्ट करना शुरू कर दिया था।
क्या बात है।
और जब उन्होंने देखा कि अंडर सिक्सटीन में मेरा पाकिस्तान के लिए नाम आ गया, नाम आना शुरू हो गए न्यूज़पेपर्स में, you know, then he start promoting me, supporting me.
okay,
हाँ, तो मैं हमेशा, मेरी भी को, कोशिश यही होती है। आज़म ने पढ़ाई, एक दिन आया मुझे कहता बाबा मैंने पढ़ाई छोड़नी। मैंने कहा खैरियत क्या हो गया? कहता मैंने क्रिकेट खेलनी। मैंने कहा तो दोनों करो साथ, क्या हो गया? नहीं नहीं वो हो नहीं सकता। मैंने कहा देख लो भाई, फिर
उसकी क्रिकेट अलग मशहूर हो रही है, गाने अलग मशहूर हो रहे हैं, ऑलराउंडर चल रहा है।
<laughs> ऑलराउंडर है। <laughs>
और मैं तो वो रमीज़ भाई की मैंने बात सुनी, वो उन्होंने तो कह दिया, कहता मुझे तो कप्तान सुनाई दे रहा है इसके अंदर।
जी। <laughs>
तो जो अंदाज़ है उसका बात करने का, ऑब्वियसली तालीम आपको कॉन्फिडेंस देती है। सो ये इसमें कोई दूसरी राय नहीं है।
बेशक बेशक,
फिर जिस तरह की परवरिश है, जितने तमीज़दार ये बच्चे हैं, मैं जितनी तारीफ़ करूँ ये कम है। इसलिए नहीं कह रहा मोइन भाई सामने बैठे हुए, ये हकीकत है। आपने ख़ुद भी आज़म को सुना है, अभी थोड़े दिन पहले वो फ़हद के शो पे था, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था जब मैं उसको सुन रहा था। मोइन भाई, हाँ वो मेरे साथ अभी ड्रामे में भी थी, बहन बनी हुई है छोटी।
मेरी बहू भी ऐसी है। <laughs> बिल्कुल।
आ, ये जी आप बिल्कुल समझ गए, हुक की बात हो रही है। मोइन भाई, आपकी किसके साथ, वसीम भाई से ज़्यादा दोस्ती रही है?
वसीम भाई से बहुत रही मेरी दोस्ती। एक्चुअली वसीम भाई is not my batchmate.
अच्छा, इसी,
मुशी के साथ बहुत ज़्यादा, मुशी, इंजी, आके विकी, ये वाला बैच था हमारा बेसिक।
हाँ
वसीम भाई चार साल सीनियर है हमसे, लेकिन बहुत ज़्यादा उनके साथ जो वो कहना चाहिए ना, जो बॉन्डिंग है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग।
बिल्कुल, बॉन्डिंग ज़्यादा है। वसीम भाई हैं ही ऐसे, बड़े मज़े के आदमी हैं।
<laughs> बहुत ईजी गोइंग आदमी, आपको पता है, and he is full of life every time, every moment he enjoys.
हाँ बिल्कुल
वो कोई मोमेंट मिस नहीं करते जब वो हंसना रहे हो, खिलखिलाना रहे हो, you know, that's how I am, he is like,
बिल्कुल बिल्कुल भाई, he is a magician. वैसे वैसे ये भी कम नहीं है, अजीब सी एक स्वीप शॉट मार देते हैं, जो मर्जी बॉलर सामने चल रहा हो।
he is
पिछला भी एक टूर्नामेंट हुआ है जी, आ, ये जो आ, क्या कहते हैं वेटरन्स का, उसमें सुना बड़ा स्कोर किया आपने।
veterans, veterans का, वेटरन्स का बस हो गया। एक सेमीफाइनल में सिक्सटी किए थे, फाइनल में फिफ्टी एट किए थे और दोनों में तीस तीस बॉलों पे किए हैं, तो फाइनल में मैन ऑफ the match था।
हाँ माशाल्लाह। और वो एक आजम को भी आप देखते होंगे खास शॉट मारता टांग आगे निकाल गई हूँ, वो ये इनकी शॉट है वो, सो वो उसने सीखी है आपसे बकायदा।
मैं भी उसने इंस्पिरेशन तो ली होगी, क्योंकि बहुत सारे मेरे ऐसे छक्के हैं इंटरनेशनल क्रिकेट में, वो हैं ही ऐसे।
हाँ हाँ
मैं तो ये समझता हूँ सबसे ईजी ये शॉट होता है, बट उसमें आपको परफेक्शन विद टाइमिंग चाहिए होती है, you know, तो उसके लिए प्रैक्टिस ऑफ कोर्स होती है।
बड़ा बिल्कुल।
बट इंसान की जिस वक्त फॉर्म अच्छी होती है फैसल, तो दुनिया का बड़े से बड़ा बॉलर भी हो, आप उसको काबू कर लेते हैं अंदर।
एक दिन ना मैच के बाद मैं बड़ा डिसहार्ट हुआ हुआ था, मुझे कोई दो ओवरों में पड़ गए थे कोई सात छक्के, तो मैं बड़ा डिसहार्ट हुआ हुआ, तो मोइन भाई ने मुझे पकड़ के बिठाया। मजाक करते रहते हैं एज ए कप्तान, लेकिन उसके बाद उन्होंने मुझे समझाया भी कि कोई नहीं, दिन होता है, तू टेंशन ना ले, दिल छोटा मत कर। फिर अभी अभी कभी कभी छेड़ते भी हैं मुझे, उसको बुला लूँ मैं ज़रा जिसने तुझे सात छक्के मारे थे, लेकिन उसने उस दिन सबको मारे हैं मोइन भाई।
बस उसी दिन मारे थे, वो उसका <laughs> पहला और आखिरी फॉर्म वाला दिन था।
हाँ
उसके बाद मैंने नहीं सुना कि उसने ऐसी कोई नहीं खेली हो इतनी, you know, बहुत बहुत ज़बरदस्त खेला था, नो डाउट।
सीरियसली हमारे खिलाफ ही खेलना था उस दिन उसने, सीरियसली। कभी कभी होता ना कोई एक प्लेयर बहुत ही शुरू हो जाता है, लेकिन चलें क्या कर सकते हैं। आ, क्रिकेट की दुनिया से मोइन भाई का इतना ताल्लुक़ रहा है और हमें ये मौका देते हैं, हमें भी मौका देते हैं कि हम जो इंटरनेशनल स्टार्स हैं उनके साथ खेल सकें। वसीम भाई के साथ हमने खेला, फिर हमारी ऑस्ट्रेलियन पुलिस आई थी, आपको याद होगा, उनके साथ हम लोग खेले।
हम्म। जी हाँ, ऑस्ट्रेलियन पुलिस के साथ, बिल्कुल बिल्कुल।
आ, फिर हमारे सीनियर जो प्लेयर्स हैं इन्होंने एक मैच करवाया जिसमें शोएब मोहम्मद साहब अपना,
हाँ जी, अब आपका अगला मैच एफबीआर के साथ है।
वो तो हारना पड़ेगा। <laughs> दो मैचेस हमें हारने होते हैं, दूसरे मैं जिक्र नहीं करूंगा।
<laughs> बट मैं आपका भी शुक्रिया अदा करूंगा Faisal, thank you for inviting me is this amazing आपकी ट्रांसमिशन जो है, आपका, आपके बोल चैनल का शुक्रिया अदा करूंगा for giving me this opportunity. I am really thankful.
नहीं नहीं, wish you all the best. Obviously आपको अल्लाह अल्लाह कामयाब करे।
Thank you, thank you.
आ, जो टूर्नामेंट आप करवा रहे हैं, कॉल आ गई है, कॉल ले लेते हैं मिसेस शाहिद की। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं फैसल साहब, आप ठीक हैं?
बिल्कुल ठीक ठाक, बड़ा करम है परवरदिगार का।
बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, खैर मुबारक।
आपको ramzan मुबारक।
बहुत खूबसूरत ट्रांसमिशन कर रहे हैं और जो टॉपिक्स ला रहे हैं ना आप, जो आज सहरी का टॉपिक था, मतलब हम लोग तो इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं आपको कि जो टॉपिक्स लोग भूल चुके थे, जिनसे जो इश्यूज को आप उन पे बात कर रहे हैं। थैंक यू सो मच इतनी अच्छी ट्रांसमिशन देने का। अच्छा, मैं Moin Khan साहब से बात कर
Thank you so much. आप आप आपका अगर कोई सवाल हो तो आप बता दीजिए, मैं नोट कर लूंगा।
जी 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 मैं बताती, मैं बिल्कुल बताती हूँ।
मैं उलमा कराम से अगर आप चाह रही होंगी तो मैं पूछ लूंगा।
मैं मोइन खान साहब से लेकिन ये बात करना चाहती हूँ कि मेरा बेटा कस्टम एकेडमी से क्रिकेट खेलता है, ठीक है, कस्टम कस्टम
कहाँ से?
जी जी।
अच्छा अच्छा।
जी जी। तो लेकिन वो भी इसी मतलब आ, हमारी जो सिस्टम है उसका शिकार हो गया। इंडिया टीम जा रही थी, उसका नाम था, लेकिन किसी बड़े बच्चे का नाम आ गया, बड़े मतलब किसी बड़े आदमी के बेटे का, और वो अंडर अंडर सेवनटीन में था, वर्ल्ड कप चल रहा था दो चार साल पहले, तो वो इतना डिसहार्ट हो चुका है कि अब वो क्रिकेट नहीं खेलता। अब माशाल्लाह वो ट्वेंटी टू इयर्स का है।
अच्छा माशाल्लाह।
शाहिद आफरीदी ने उसको अप्रिशिएट किया था, उसको अपना सिग्नेचर दिया था कि तुम फ्यूचर में एक बेहतरीन क्रिकेटर बन सकते हो। लेकिन जो हमारी सोसाइटी का अलमिया है, और मेरे बच्चे को बिल्कुल तबाह कर दिया। अब वो इतना फ्रस्ट्रेटेड हो चुका है, क्रिकेट मतलब वो दीवानगी की हद तक है। तो क्या मेरे बेटे के लिए कुछ हो सकता है? क्योंकि कस्टम से तो अब वो नहीं जाता, उसने छोड़ दिया है, क्योंकि जिस तरीके से उसके साथ हुआ है, बहुत लंबी स्टोरी है। लेकिन ये है कि क्या मेरे बेटे के लिए कुछ हो सकता है क्रिकेट के हवाले से? मैं ये चाहती हूँ कि वो बहुत बेहतरीन बॉलर है, मतलब
जी। अच्छा, आप ब, आप बहन एक काम कीजिएगा, आप अपना नंबर तो ड्रॉप करें, मैं इनसे जवाब लेता हूँ और उसके बाद मैं भी आपसे एक बात करूँगा। ऑन एयर ज़रूर सुनिएगा। जी वो कह रही हैं।
बिल्कुल देखें फैसल, हर जगह जहाँ भी क्रिकेट टीम्स बनती हैं वहाँ नंबर ग्यारह ही होता है। ग्यारह के अंदर आप आ जाते हैं, बहुत अच्छे होते हैं तो आप आगे बढ़ जाते हैं और आपको चांस कभी नहीं मिलता। बट ये अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क का कुछ ऐसा अलमिया है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पे प्रायोरिटी दे दी जाती है ऐसे बच्चों को, लेकिन वो टोटली, मैं हमेशा यही कहता हूँ, मैं आज़म के लिए भी ये बात करता हूँ और अपने जनरली जितने भी बच्चे हैं उनके लिए भी ये बात करता हूँ। देखिए, खेलना तो ग्यारह ही लड़कों ने है, मेरे से बड़ी मेरे बेटे की कोई सिफारिश नहीं है, but I am glad to say in front of I mean the entire Pakistan, मैंने उसके लिए आज तक बात नहीं की कभी।
बिल्कुल।
वो उसकी स्किल है, उसका टैलेंट है, वो निकल गया, वो आगे बढ़ गया, you know. तो सबसे पहले बीइंग अ पेरेंट हमें तो अपने बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए कि जो भी उनका पैशन है, अगर उसमें खुदा ना खास्ता वो फ्लॉप हो जाते हैं या उनके साथ कोई ज़्यादती हो जाती है, बट एक सुपर पावर है जो हमारा सबका पालने वाला है, उस पर तो हमें बिलीव करना चाहिए ना, you know.
बिल्कुल।
तो अगर आपको क्रिकेटर नहीं मिला तो वो आपको ऐसी नेमत और कोई दुनिया में ज़िंदगी में आपको दे देता है। और मैंने देखा है मेरे साथ बहुत से ऐसे टैलेंटेड क्रिकेटर खेलते थे जो आज यानी वो उस लेवल पे क्रिकेटर नहीं बन सके, लेकिन वो जिस फील्ड में गए उनको अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा, इज़्ज़त मिली है, शोहरत मिली है, पैसा किसी को मिला, किसी को सिर्फ शोहरत मिली, किसी को बहुत ज़्यादा नवाजा अल्लाह पाक ने। तो बीइंग अ पेरेंट हमें हौसला शिकनी नहीं करनी चाहिए पहले तो बच्चे की, उसको मोटिवेट करना चाहिए।
ठीक है,
और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है जो पेरेंट्स का होता है बच्चों को, because के जब तक हम ये बच्चों के अंदर बिलीव नहीं पैदा करेंगे कि जो सुपर पावर है अल्लाह ताला, उसके इंसाफ से कोई यानी उसको तो वो इंसाफ दे ही देगा, किसी भी तरीके से देगा।
very true, very true.
But there are certain kinds of his reward, you know. तो अगर आप यही सोचें कि मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ और क्रिकेट में ही मैं वो मुकाम हासिल कर लूँ जो वसीम अकरम ने हासिल किया है, ये बहुत मुश्किल है या नामुमकिन है, ठीक है। आप ज़रूर जा सकते हैं उस मुकाम तक जब उसके लिए बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेहनत करनी पड़ती है। फैसल, आपको भी पता है, आपने अपना कैरियर माशाल्लाह इतना गुजारा है, and I always see your work ethics, जितने आप लोग बिजी होते हैं उसके साथ अपनी फिजिक भी मेंटेन कर रहे होते हैं, you know, बहुत बहुत <laughs> बिल्कुल।
आप ही ने ताना दिया था वो, मैं दस जगह बता चुका हूँ वो बात।
तो बीइंग अ पेरेंट हमें बच्चों को डीमोटिवेट कभी भी नहीं करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए और उनको पॉजिटिविटी बतानी चाहिए।
<laughs>
और आपने ज़रूर इनका नंबर लिए, इनको बोलिएगा राब्ता करें हमारी एकेडमी अगर स्टिल, because I believe अगर वो 22 इयर्स का है इनका बेटा और वो अच्छा है तो एक अच्छे Cricketer की निगाह से नहीं बच सकता अगर वो अच्छा है तो still he have a chance.
There is a chance. बिल्कुल बिल्कुल
तीन चार साल हैं उसकी ज़िंदगी के। हमने भी अपनी जो कोचिंग क्राइटेरिया रखा हुआ है फैसल, वो सेवन टू नाइनटीन एज तक रखा हुआ है, क्योंकि नाइनटीन तक हमें पता लग जाता है किस में टैलेंट है, कौन आगे जा सकता है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
उसके बाद हम एडमिशन ही नहीं लेते अपनी एकेडमी में, इसी वजह से, क्योंकि मैं समझता हूँ पर्सनली नाइनटीन तक अगर जो क्रिकेटर है उसका डायरेक्शन हमें ना पता लगे कि ये आगे बढ़ सकता है नहीं बढ़ सकता, तो हम उसको प्रमोट नहीं करते।
ठीक है,
And I don't want to waste time, क्योंकि ये सब मेरे बच्चे हैं, you know, और मैं चाहता हूँ अगर क्रिकेट में टैलेंट नहीं है तो किसी और फील्ड में ट्राई करें और उसमें फोकस करें।
बिल्कुल। लेकिन मोइन भाई, वो अभी आपने एक बात बताई कि अल्लाह का शुक्र है, मिसेस शाहिद को मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि डिपार्टमेंटल जो क्रिकेट है वो दोबारा होने जा रही है, इंशाल्लाह वो शुरू हो जाएगी, तो there is a chance कि वो फिर डिपार्टमेंट क्रिकेट खेलेगा तो और ऑटोमेटिकली सामने आएगा।
इंशाअल्लाह।
भी पीएसएल में आप देखें कितने बच्चे सामने आए, और अब ज़रा वो जो सिफारिश वाला काम है ना वो थोड़ा पीछे हो गया, अब टैलेंट टैलेंट ज़रा ज़्यादा सामने आ रहा है।
बिल्कुल ऐसी है।
बट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि सेवेंथ ऑफ अप्रैल से till fifteenth of April departmental cricket eighth cooperative cup हो रहा है जी मोइन खान एकेडमी में। बिल्कुल जाइए, एंजॉय कीजिए। मोइन भाई भी वहाँ पे होंगे, मोइन भाई से भी आपकी मुलाकात हो जाएगी। और मोइन भाई का ताना मैं दस इंटरव्यूज़ में बता चुका हूँ कि मैं वॉक करता हुआ आ रहा था, मास्क लगाया, टोपी लगाई, चश्मा पहना हुआ, पहचान लिया। मैंने कहा आपने कैसे पहचान लिया? गाड़ी में आ रहे थे, रोक के बकायदा, हाँ भाई कहाँ घूम रहे हो? तो कहते तुम्हारे पेट से पहचाना है। वो दिन है, आज का दिन है, मैं पेट के पीछे पड़ गया हूँ। <laughs> लेकिन thank you so much for that, that was motivation for me. और यही मोटिवेशन होती है कि एक आप जो है बिल्कुल आगे चलें। मोइन भाई, thank you so much and wish you all the best.
Thank you, thank you Faisal, thank you, thank you, thank you.
Will see you on seventh.
इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
पूरा साल इंतजार था मुझे इस ramzan में। तीस दिन, छह टीम्स, बारह कंटेस्टेंट्स और कैश का पहाड़। अब गेम वो होगा जिसे आपका नेम मिला, <laughs> जिसने जो करना था कर लिया। लाखों अवाम को देने का जिम्मा हमने है सर। शोर गूंजेगा हर गली, नुक्कड़ और दुकान। ramzan लीग बनेगी आपकी पहचान। नारा लगेगा तो पारा चढ़ेगा।
गेम शो ऐसे चलेगा ramzan लीग रोजाना शाम सात बजे सिर्फ BOL Entertainment पर।
BOL Entertainment के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।